कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी इन दिनों लंदन के दौरे पर हैं। लंदन के कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में एक कार्यक्रम के दौरान कांग्रेस नेता राहुल गांधी के बयान पर देश में अब सियासी घमासान मच गया है। राहुल गांधी के बयान की आलोचना करते हुए बीजेपी ने कांग्रेस पर सीधा निशाना साधा है और कहा है कि मिट्टी का तेल तो कांग्रेस पार्टी छिड़कती है। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर हमला बोलते हुए ये कहा है कि लंदन में राहुल गांधी ये कहते हैं कि बीजेपी ने देश में मिट्टी का तेल छिड़का है। राहुल गांधी जी, मिट्टी का तेल तो कांग्रेस पार्टी छिड़कती है। उन्नीस सौ चौरासी का वो नरसंहार हुआ, कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने कत्लेआम करवाया, उस मिट्टी के तेल को डालने वाले कांग्रेस के नेता ही थे। बीजेपी प्रवक्ता ने आगे यह भी कहा है कि एक हताश कांग्रेस और उसके विफल नेता राहुल गांधी जब भी विदेश की धरती पर जाते हैं, चाहे वो लंदन हो, अमेरिका हो, सिंगापुर हो, उनके वक्तव्य कहीं ना कहीं ये दिखाते हैं कि आज की कांग्रेस पार्टी उन्नीस सौ चौरासी से लेकर अब तक देश में आग लगाने और सौहार्द बिगाड़ने में लगी हुई है। उन्होंने राहुल गांधी को विपक्ष की भूमिका निभाने, बीजेपी से सीखने की नसीहत दी है और कहा है कि एक मुल्क जो कटोरा लेकर खड़ा है, आपने भारत की तुलना उस पाकिस्तान से कर दी। बीजेपी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने राहुल गांधी के एक एक वार पर चुन चुनकर पलटवार किया और कहा कि भारत के इतिहास में एकमात्र काला अध्याय है, वो है आपातकाल, जो इंदिरा गांधी ने लगाया था। बीजेपी प्रवक्ता ने आगे यह भी कहा है कि आप बीजेपी का विरोध कर सकते हैं, स्वस्थ राजनीति का ये एक हिस्सा है, लेकिन आप हमारे देश के लिए अपशब्द कहेंगे, बेबुनियाद आरोप लगाएंगे तो न केवल बीजेपी इसका पुरजोर तरीके से विरोध करेगी, बल्कि देश भी जनता का इसका सीधे तौर पर विरोध करेगी। ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjab kesari.com के साथ।